रिपोर्ट दिखाने से पहले आपको बताएं कि भोपाल के रहने वाली चिंकी यादव ने इतिहास रच दिया है। विश्व कप के 25 मीटर स्पोर्ट्स पिस्टल इवेंट में 1110 रेटिंग पॉइंट हासिल करने वाली चिंकी यादव विश्व के नंबर वन खिलाड़ी बन चुकी हैं। इनकी इस कामयाबी से उनका परिवार काफी खुश है। साधारण से परिवार से आने वाली चिंकी यादव की कामयाबी से उनका परिवार बेहद खुश है। बेटी की उपलब्धि पर जहां एक और पिता का सीना गर्व से चौड़ा हो गया है, तो वहीं मां भी बहुत खुश है। इसके साथ चिंकी यादव और उनके परिवार से बात की है भोपाल से ज़ी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ संवाददाता राहुल मिश्रा ने। देखे।
पिस्टल इवेंट में Chinki Yadav world number one बनी है और ये मध्य प्रदेश के लिए भी गौरव का विषय है और साथ में उनके परिवार के लिए भी है। मैं आज उनके परिवार के साथ में ही हूँ और जीत करके ट्रॉफी जीता है इन्होंने, जीत करके आई हैं, खुश हैं, इनके परिवार भी खुश है। पहले तो ट्रॉफी इनको मिली है, साथ में वर्ल्ड नंबर वन भी बन गई है। मैं आपसे जब मिला था उस समय देखा काफ़ी एकाग्रचित होकर के आप खेल रही थी। आप world number one Chinki Yadav, कितना गौरवशाली फील करती हैं आप?
अ, मुझे बहुत ज़्यादा गर्व है कि अ, मैं अपने एमपी स्टेट का नाम रोशन कर पाई हूँ और साथ में इंडिया का नाम रोशन कर पाई हूँ और इस वर्ल्ड कप में अचीवमेंट हासिल किया। बहुत ज़्यादा गर्व की बात है
क्या कितना टफ कंपटीशन था? आप जब गई आप यहाँ से तो थोड़ा सा स्ट्रेस भी देख रहा था मैं आपके चेहरे पे, क्योंकि काफ़ी लॉकडाउन था, लॉकडाउन और इसमें जो कोरोना के एक पूरे के पूरे प्रोटोकॉल थे उसमें आप लोग खेलने का ये सभी चीज़ें थी, बड़े रिस्ट्रिक्शंस थे। उसके बाद आपने शुरुआत की, फिर उसके बाद आप गई, आप खेलने के लिए गई, तो स्ट्रेस देखा था मैंने। लेकिन जीतने के बाद कितना पहले वहाँ कंपटीशन आपको देखने को मिला था वहाँ?
मेरे। वहाँ मुझे कोई उम्मीद नहीं थी या मतलब मैंने कुछ सोचा नहीं था कि मैं क्या मेडल लूँगी या नहीं लूँगी, बट यहाँ मैंने प्रैक्टिस की और मुझे ऐसा था कि मैं जिस चीज़ पे मेहनत कर रही हूँ वो सही तरीके से कर सकूँ वहाँ पे जाके। और फिर एक ये वर्ल्ड कप मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी था, मेरे साथ साथ मेरे कोच के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। और मुझे इस वर्ल्ड कप में खुद को साबित करना था कि मैं काबिल, किस काबिल हूँ, मैं कितना करने के काबिल हूँ। तो मैंने अपनी पूरी जान लगाई इस वर्ल्ड कप में और उसका असर मुझे दिखा, मैं बहुत खुश हूँ उसके बाद।
नहीं तो एक ये बताइए कि टारगेट क्या था आपका, कि आपने सोच के ही गई थी कि वर्ल्ड नंबर वन ही बनना है, जाना है, एकदम बुल्स आई हिट करना है और उसके बाद जो है वर्ल्ड नंबर वन बनना है?
अ, मुझे नहीं पता था कि अ, मुझे मेडल लेना है नहीं, ये मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था। बट हाँ, मुझे खुद में एक चीज़ थी कि नहीं, तुमको बस करके दिखाना है, बस तुम्हें करना है, कुछ भी हो जाए, एक सेकंड के लिए भी खुद को लूज़ नहीं करना है, बस इतना था मेरे में और बाकी कुछ नहीं था। और मैंने वही चीज़ की और अब जाके मैं मतलब मेडल ले पाई हूँ। मेरा पहला मेडल है, ऐसा नहीं है।
कितना कितना आ, कितना टफ कंपटीशन वहाँ पे, कितने कहाँ कहाँ खिलाड़ी थे, कितना टफ कंपटीशन था?
वहाँ पे बहुत सारे खिलाड़ी थे, वहाँ पे एक ओलंपिक मेडलिस्ट भी थी जिसने दो बार मेडल लिया है ओलंपिक में और फाइनल में मेरे साथ ही थी वो और और भी प्लेयर्स थे जो बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं, उन्होंने भी ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया है। मैंने अभी तक तो ओलंपिक खेला ही नहीं है तो मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बट हाँ मुझे खुद में इतना था कि बस आ, कोई मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं रखता, मैंने खुद को सोच रखा था।
ठीक है, तो आप ये बताइए कि चिंकी का अगला टारगेट क्या है नंबर वन के बाद?
मेरा अगला टारगेट है कि मैं जितनी मेहनत की उससे ज़्यादा मेहनत करके और आगे देश का नाम रोशन करूं।
नहीं ठीक है, ओलंपिक भी तो है।
हाँ, तो इससे ज़्यादा मेहनत करके ओलंपिक खेलूं और देश का नाम रोशन करूं बस।
ये जब आप अचीव करती हैं तो इसके बाद आपको क्या मिलता है? मतलब आप आगे एक दरवाज़ा खुलता है, आप ओलंपिक के लिए आप वहाँ पे क्वालिफाई होती हैं, वहाँ पे आप जाएंगी, कितना वहाँ उसके लिए किस तरीके की आप ट्रेनिंग कर रही हैं?
हाँ, इससे पहले थोड़े चांसेस कम थे मेरे ओलंपिक के सिलेक्शन के लिए, बट मुझे अब नहीं लगता है कि वर्ल्ड कप के बाद मेरा चांस कम हो, क्योंकि मुझे उम्मीद है और जहाँ तक है कि मुझे कॉन्फिडेंस भी है कि मेरा सिलेक्शन होगा ओलंपिक के लिए।
मध्य प्रदेश से हैं, मध्य प्रदेश में भी खास तौर पे भोपाल से हैं आप, गौरवान्वित लोग फ़ोन करते हैं, परिवार मतलब दोस्त वगैरह फ़ोन करते हैं, फ़ोन करके क्या बोलते हैं?
हाँ, मेरे दोस्त लोग मुझे फ़ोन करते हैं और कहते हैं वाह तू हमारी दोस्त है, हमको यकीन नहीं होता। <laughs> और क्या, उनको बहुत गर्व फील होता है कि हमारी फ्रेंड है और इतना अचीव कर रही है।
जब आप गर्व की बात कर रही हैं तो सबसे ज़्यादा तो माता पिता को गर्व होता है, और पिता है भी हैं, मैं वो देख भी रहा हूँ कि उनकी मुस्कुराहट और जिस तरीके का सीना चौड़ा हो जाता है जब वो भी जब बेटी नाम रोशन करके आती है
हाँ। हाँ, बहुत गर्व है और बहुत खुशी है मुझे, क्योंकि देश के लिए लड़की ने बहुत मेहनत करी है, मेडल प्राप्त किया है।
तो। मेहनत तो की है, इन मेहनत के पीछे जो है सक्सेस जो होता है वो माता पिता का की मेहनत होती है।
हाँ,
माता पिता समझाते हैं कैसे आगे बढ़ना है। आप क्योंकि एक फैमिली ऐसी मिडिल क्लास फैमिली, वहाँ से निकल करके आप आए इलेक्ट्रिशियन के तौर पे यहाँ पर आप आए, कैसे आपने चिंकी को मोटिवेट किया, चिंकी को कैसे आपने वहाँ पर खेलने के लिए, शूटिंग करने के लिए आपने कैसे मोटिवेट किया, कैसे यहाँ शुरुआत किया?
ये तो क्या है, शुरुआत में यहाँ पर फर्स्ट टाइम शूटिंग रेंज खुला था तो मैंने इसको ले गया प्रैक्टिस कराने के लिए गोरेगांव बिशनखेड़ी पर। तो ऐसे ही खुला मैदान था, वहाँ पर प्रैक्टिस हो रही थी, वहाँ कोई सिस्टम तो बना नहीं था उस समय। तो दो महीने इसे ना मार्च अप्रैल में पूरी प्रैक्टिस करी। इसके बाद में वो हेमराज राणा सर थे जो चले गए, तो शॉटगन बंद हो गई थी। फिर इसके बाद दूसरे बार से फिर एडमिशन हुआ समर कैंप में, तो इसको पिस्टल में डाल दिया था। तो इसमें लगन बहुत थी, तो फर्स्ट बार में ही कोच लोगों ने बोला कि बहुत अच्छा करेगी ये आगे जाके भी।
इसके बाद रेगुलर करती रही है।
नहीं तो आपने स्पोर्ट्स तो बहुत सारी चीज़ें स्पोर्ट्स में होती है, शूटिंग ही क्यों आपने कहा कि लेकर के जाएंगे, बिटिया को कहेंगे कि नहीं जाओ और अर्जुन की तरह जो है वहां पे निशाना साध के आओ।
इसमें क्या है कि बच्चों की लगन भी होना चाहिए।
हम्म।
यदि मैं अपने आप ले जाके छोड़ दूं और बच्चा नहीं करे तो कोई मतलब नहीं। बच्चे में लगन थी तो वो आगे निकल गई अपनी मेहनत से।
परेशानी पहले शुरुआत के दिनों में आपको क्या क्या परेशानियां यहाँ पे आई? महंगा खेल है, पिस्टल महंगी होती है या इक्विपमेंट्स महंगे होते हैं, तो उन सभी चीज़ों को कैसे आपने?
ये क्या है, हमारे विभाग ने, madhya प्रदेश शासन ने सारे इक्विपमेंट खोले हैं और सबसे अच्छी रेंज बनाई है इस समय, देश की सबसे सर्वश्रेष्ठ रेंज है और सारे इक्विपमेंट नए हैं बिल्कुल। तो बच्चा लगन से करेगा तो बहुत आगे पहुंचेगा,
हम्म।
बस लगन होना चाहिए बच्चे में।
तो आप क्या कहते हैं, मतलब ऐसा नहीं होता था कि, कि किस उम्र में ये आपने शुरुआत करी की थी, चिंकी खेलना शुरुआत की थी चिंकी ने?
ये बारह तेरह वर्ष की उम्र में शुरुआत करा दी थी।
अच्छा, तो ये जाती थी, खेलती थी या भाग आती थी वहां से?
नहीं खेलती थी, वहां से भागने का तो रोल ही नहीं था।
हम्म, भाग नहीं आती थी, फिर उसके बाद वापस नहीं लेकर के जाते थे, नहीं नहीं खेलना ये खेलना।
नहीं नहीं नहीं, वहां तो क्या है, एक टाइम होता था, टाइम के पहले ये आ नहीं सकती।
हम्म
जब कोच इसको छोड़ेंगे तभी ये आएगी, नहीं तो प्रैक्टिस करना ही
हम्म। नहीं तो इनका मन था कि नहीं खेलने के लिए?
नहीं। बहुत मन था।
हाँ,
ये क्या है, एक साल के अंदर मतलब इंटरनेशनल पहुंच गई थी।
हम्म, लगन थी।
हाँ, 2014 में
हम्म हम्म
मतलब जर्मनी में गई थी तो पहला गोल्ड मेडल था इसका
हम्म। तो ये नहीं आ, मतलब आपके जो दोस्त होंगे या नाते रिश्तेदार जितने होते हैं, कहते हैं कहाँ यार खेल के चक्कर में पड़े हुए हो, बिटिया को ले जा रहे हो उसमें।
देश के लिए। हाँ, रिश्तेदार तो बोलते ही है कि आपने लड़की को इतनी आगे पहुंचा दी है कि
हम्म, नहीं जब शुरुआत आपने किया होगा तब तो बहुत लोग कहते होंगे कहाँ खेल चक्कर में।
हाँ, रोक भी लगाते हैं, बोलते कि यार लड़की को कहाँ आप पहुंचा रहे हो इतनी दूर, और ऐसा गेम है बहुत महंगा है, करा नहीं पाओगे आप।
हम्म,
मैंने कही नहीं, वो तो अब जाएगी, तो इसको रोका नहीं हमने कभी भी।
गौरवान्वित फील करते हैं, नंबर वन के साथ खड़े हैं आप?
क्यों नहीं करते हैं वो, हाँ
हैं? बिटिया है आपकी? हैं?
करते हैं। जैसे ही मेडल लगा तो बहुत खुशी हुई।
हैं? क्या किया आपने जब देखा आपने मेडल जीता है?
नहीं, पहले तो क्या है, दिल की धड़कन बढ़ रही थी, स्कोर देख रहा था मैं तो कम ज़्यादा हो रहे थे कि ऊपर वाले ही इस बार जाने की क्या होता है, मतलब बिल्कुल कम ज़्यादा एकदम हो रहे थे।
हम्म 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 हम्म
फिर लास्ट लास्ट में बहुत अच्छे पॉइंट बने इसके,
हम्म। हो रहा था कि बड़ा टफ कंपटीशन हो रहा है वहां पे, हैं?
तो हाँ कंपटीशन था। हाँ, इसके बाद थोड़ा वो हुआ लास्ट राउंड में जब इनकी टाई हो गई थी बत्तीस बत्तीस पे, लग रहा था पता नहीं क्या होता।
हम्म। हाँ, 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 हाँ। अच्छा ये बताइए, आ, आप जब इन्होंने कहा कि इसको खेलने के लिए भेजेंगे, शूटिंग के लिए जाएंगी, चिंकी जाएंगी, खेलने के लिए जाएंगी आप, तो आप सहमत थी या कहीं कहाँ बिना मतलब का जो है ये सब चीज़ों में?
नहीं, पहले तो सोचा था कहाँ इतनी सी लड़की को दस ग्यारह बारह साल की को भेज रहे हैं, ऐसा था। पहले उतना नॉलेज नहीं था कि खेल क्या होता है, क्योंकि हम भी किसान की बेटी है तो उतना नॉलेज नहीं था। फिर देखते देखते कि नहीं नहीं अच्छा है, मतलब सब बच्चे जा रहे हैं, आ भी रहे हैं यहाँ। फिर अंदर से मेरा मन हुआ कि चल खिलाना, सपोर्ट करना चाहिए। तो फिर वो जा रही थी तो पूरा टाइम देती थी उसको, मतलब जो भी नाश्ता ये सब तैयारी करके, और फिर खुशी से भेजती थी मैं आगे करके कि जाओ।
क्या सुबह तैयारियां क्या होती थी, कैसे तैयारी करके लोग दोनों आदमी तो चले जाते होंगे खेलने के
हाँ, दोनों जाते थे। बस जैसे आठ बजे बस जाती थी तो छः बजे उठ जाना और फिर नाश्ता इनका देना, जो भी बोले।
ये नहीं होता था कि अरे कहाँ बिटिया जाएगी, बेटी को जहाँ पे लोग, कई लोग सोचते हैं कहाँ बेटी को बाहर में भेजना, ऐसा भी होता था क्या?
हाँ हाँ, बोलते भी हाँ होता था। और बहुत से रिश्तेदार छूट भी गए हैं, नए भी बने हैं, खिल मतलब सपोर्ट। फिर मैंने सोच मैंने बोल दिया था लड़का लड़के में फ़र्क नहीं करती मैंने की, जो भी होगा हेल्प है वो पूरी करूँगी मैंने की मैं।
गांव वगैरह में लोग नहीं कहते थे यार ये कहाँ भेजने के लिए?
हाँ बोलते हैं ना, आज भी बोलते हैं।
हम्म
फिर आप बोलते हैं कि वाह सोच तो तेरी इतनी पढ़ी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन सोच तेरी बहुत अच्छी है कि लड़की को वहाँ पहुँचा दिया, ऐसा बोलते हैं।
हम्म गौरवान्वित महसूस किया आपने? आप देख रही थी, आप पूरा मैच देख रही थी आप?
हाँ पूरा देखा मैंने तो हाथ पे ठंडा हो रहा था मेरा।
हाँ।
<laughs> फिर यही बोल रही थी कि भगवान उसकी मेहनत का फल जरूर देना, उसने बहुत लगन से मेहनत की है।
हम्म कहाँ देखना चाहती हैं अब आप कि ये कहाँ पहुंचे, कौन सा अचीवमेंट इनको मिले,
लेकिन फिर अब ये तो मैं तय नहीं कर सकती, लेकिन बस अंदर से तो यही ख्वाहिश है कि मेरी लड़की अच्छा नाम रोशन करे और अच्छी ऊंचाई पे पहुंचे।
ऊंचाई पे पहुंचे, मतलब टॉप मोस्ट पे हमेशा रहें ये।
हाँ हाँ, टॉप पे, हाँ टॉप पर है हमेशा। और बस माए बाप और देश हाँ लेके आए, हाँ लेके आए, अच्छी मेहनत करे और वहाँ भगवान ऊपर वाला पहुँचाए तो लेके आए और सबका नाम रोशन करे, परिवार का भी, माए बाप का भी, देश का भी।
ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर के आए। हम्म हम्म अब लोग कहते हैं कि आपको बोलते होंगे कि क्यों, आपको तो बोलते होंगे लोग कि अरे देखो चिंकी के
बस यही अंदर है।
हाँ, बोलते हैं मेरे को सभी लोग बोलते हैं कि आपने लड़की को इतनी आगे पहुंचा दी है कि जो हमने ख्वाबों में भी नहीं सोचा कि हम इतने आगे।
पापा जा रहे हैं। हाँ?
बोलते हैं हर माँ बाप, हमारे बच्चे कुछ कर ही नहीं रहे, घर बैठे हुए हैं।
संघर्ष भी बहुत किया करने को तो।
हाँ।
चिंकी, अचीवमेंट की अब क्योंकि मैं बात करूंगा, अब आगे एक होता है टारगेट होता है हमेशा कि आगे टारगेट ओलंपिक का होगा कि ओलंपिक में आप जाएं, मेहनत करें, वहां पे टारगेट होगा, गोल्ड के लिए ही टारगेट होगा आपका। कितनी लगन उसके लिए, कितनी मेहनत?
अभी तो सही बताऊं तो ओलंपिक मेडल के लिए तो मैंने जो मेहनत की है, मुझे लगता है कि मुझे इससे दस गुना और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। हाँ, ये अचीवमेंट है, बहुत बड़ा अचीवमेंट है, बट इससे ज़्यादा बड़ा अचीवमेंट तो ओलंपिक में ही होगा, तो बस उसी की तैयारी है और दिखाना है वहाँ पे करके।
कोच आपसे मिले, कोच ने क्या कहा?
सर को बहुत प्राउड फील हुआ कि मैंने यहाँ मेडल लिया, बहुत खुश हुए।
ठीक है चिंकी, वर्ल्ड नंबर वन तो बनी, लेकिन अब अगला टारगेट इनका यही है कि किस तरीके से ओलंपिक में जीतें और ओलंपिक में देश के लिए नाम रोशन करें, वहां से गोल्ड लेकर के आएं। इनका यही अगला टारगेट है। और इनका परिवार भी, अब देखा जाए कि परिवार का भी है कि आगे अचीव करें, टारगेट अचीव करें, ओलंपिक से ही जीत करके आएं। और परिवार भी इस बात को लेकर के खुश है कि ये वर्ल्ड नंबर वन बनी है। कैमरामैन नंदन के साथ राहुल मिश्रा, जी मीडिया, भोपाल।